आपको बहुत बहुत सागत है तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपोर्टेंस कंपणी के आपडेट से आर करूंगा तो इस वीडियो के अंदर जितने सरे कंपणी के बरे में चर्चा करूंगा उसके टेकनिकली चार्ट पटन बहुत सांदर लेबल में बना है और तो आपको कौन सा चीजों का अनलाइसिस करना है वो भी मैं इस वीडियो के उपर सेर करूंगा तो वीडियो को लास्ट तक देखिए और अभी तक आपने चैनल को सबस्क्रेम नहीं किया तो जुरू कर लिजेगा कंटिनसली इंफर्मेशन और आप्डेट्स पाने के लिए चैनल के उपर बन रहीएगा तो चलो अभी देख लेते हैं कौन सा कौन सा कॉमपणी है इस वीडियो के अंदर फर्स्ट जो कॉमपणी है उसका नाम है के पी आई ग्रीन एनरजी देखिए ग्रीन एनरजी जो है वो देखा जाए तो एक एनरजी सेग्मेंट के उपर काम कर गया तीन सो पचत्तर से बारा सो पचास तक कमपानी जर्णी दिखाया तो ए जो जर्णी है यह अलग लेवल का जर्णी आप देखने को मिले और रही बात कमपानी के मार्केट क्यापका अभी भी देखी बहुत छोटा कमपानी है मतलब चार जा तीन सो करोड के आसपास है और इसका growth potential high level में होने का chances है क्योंकि अभी भी बहुत चोटी सा कमपानी है और आप देखेंगे तो कमपानी के जो performance ROC ROE दोनों ही best देखने को मिलेगा अभी peer issue 30 के आसपास है और अभी कमपानी का मतलब industries peer issue कितना है 46 इसका मतलब कमपानी का peer issue अभी भी undervalued है कमपानी के ज average ली और कमपानी के current जो period से चला है वो कितना है 30 के आसपास average ली तो मैं जुरू कहूंगा इस कमपानी के उपर आपको focus होना चाहिए और रही बात ROC ROE में दोनों में आपको best performance देखेगा देखे आनौली income भी अच्छा कासा है उसके basis में कमपानी के depth देखाई तो 2.58 के आ business को expand करने के लिए बड़ा करने के लिए यतने सारे उसको project मिला है उस project को compete करने के लिए company के हाथ में तो extra पैसा नहीं है तो वो कहा से उस project को compete करेंगे तो उसलिए उसको करजा लेना पड़ रहा है अगर इस company के sales के बारें बात करूँ तो quarterly जो sales है आप देखेंगे कितना सा तरीके से company sales को increase किये expense को भी control में रखे और उसके कारण company का 21 करोड से 35 करोड के आसपास profit देखने को मिला तो अलग level का profitability growth हुआ उसी basis में देखाए तो company का जो balance sheet है ध्यान दीजिए कि इस चीज वो यह company का borrowings 2019 में से 40 करोड है 40 करोड था और आज कितना सारे 800 करोड के आसपास इतना करजा बढ़ा कि देखे सबसे पहले company को में trade के बारे बात करोंगा देखे 2019 में 40 करोड का जब करजा था से उसको पोजेट मिला था से 13 करोड और आज कितना पोजेट मिला है 200 करोड तो almost यहाँ पे भी जितना growth हुआ उसी तरीके से करजा भी बढ़ा कि को company को बहुत में चाल चाल तो कितना है 134 करोड तो 134 करोड का total profit हुआ और साथी साथ company का sales growth, profit growth एक best level में देखना को मिला और उसके साथ company का जो CGR का percentage है वो भी आपको सांधा तरीके से देखना को मिला तो company आपको 3 साल में करीबं 200% एक साल में 180% के आसपास return दिया तो कहने का मतलब है इ the investor, promoter से लेकर FSDS public हर किसी के पास investment आपको दिखेगा तो आप इस company के उपर क्या decision ले चुके है जोरू मुझे comments करना तो फिलाल के जो situation है अगर मैं delivery का percentage दिखा तो delivery दिखिए continuously एक down level side में देखने को मिला इसका मतलब continuously जो delivery उठा उठाना चाहिए था उतना जादा delivery यहापे उठ नहीं रहा क्यों कि दिखिए जब company top level में होता है मतलब एक तम higher level में इसके उपर कोई previous high नहीं है continuously लगातर company obtain में जा रहा है तो बड़े investor उस time नहीं करते है बड़े investor तब निवेस करते है जब retracement हो एक सस्ते दमा मिले discount में मिले तब उस जगा पे वो भाई करते है तो क higher low बनाया था इसका मतलब एक upside momentum company को वो देखने को मिला और finally breakout हुआ और एक धमा का performance हुआ और दिखिए आप एक cup with hand patterns भी बना था जिसको breakout किये और उसके बाद एक breakout होने के बाद यहाँ पे directly target हो गया तो इस तरीके से trade को हम लोग नहीं लेंगे क्योंकि जिस candle ने breakout करे उसके candle मिला वो almost target के आसपास तो इस तरीके से जब भी अगर यहाँ से retestment करके फिर से बापस जाता तो यहाँ पे anti लेता तो directly target बन चुके है तो next time अगर यहाँ पे आएगा तो मैं कोई भी anti नहीं लोगा तो देखिया आज company top level में है जिसके चलते हुए company के उपर अभी बड़े investor निवेस नहीं कर रहा है तो आप भी सोच समझ कर काम करेगा ऐसे नहीं के blindly निवेस कर दू के continuously भाग रहा है भागते हुए 10 में मत चड़ना आपको बही 10 में चड़ना है जो almost rail station में अभी भी खड़ा हुआ है तो इसका मतलब है अभी भी company stand कर चुके discount में दे रहा है तो ब pressure क्यों है दिमाट उतना जदा growth क्यों नहीं कर पा रहा है उसके पीछे reason में आपको समझाता हूँ देखे Reliance के साथ दिमाट को टकर लेना इतना आसान नहीं है किके दिमाट का जो total market cap size है तो करीबन 24,000 क्रोड के आसपास और मतलब revenue जो है 24,000 क्रोड के आसपास है और आप देखेंगे तो Reliance का जो total revenues है 1.62,000 क्रोड के आसपास तो सोचिए 1,62,000 क्रोड के आसपास तो कितना ज़्यादा यहापे company का revenues है आप देख सकते हैं आप कहेंगे sir बहुत ज़्यादा है तो डिमाट क्यों नहीं कर पार है तो उसके पीछे reason भी है अगर सबसे पहले में company का store के बारें बात करू तो number of stores के बारें बात करू तो यह previous data है फिर भी data को देखकर आपको समझना और अभी डिमाट के कितना दोसो बारा करो अभी देखेंगे सेल्स का growth कहा से कहा तक है और company के EBITDA margin में देखिए यही तो फरक है इस company में तो EBITDA जो margin है जो ज़्यादा होना चाहिए था रिलैंस का अगर रिलैंस से कई गुना ज्यादा किस कहा है डिमाट का तो डिमाट दे ठीक है उसका जितना store है उस हिसाब से revenue तो ठीक है company के माल ने तो EBITDA margin काम है मगर company का growth है अब देखेंगे तो रिलैंस के same to same growth हो रहा है 24% अभी थोड़ा सा कम हुआ रिलैंस से थोड़ा सा कम हुआ और इसी की चलते है यह सारे कारण के बज़े से अभी इंडिया में रिलैं रिलैंस को तेजी से growth कर रहा है और उसका store लगातर बढ़ते जा रहे और रिलैंस एक target भी लिया हर दिन इंडिया में दो stores न्या पो open करने मतलब कर रहा है तो सोची हर दिन दो store open करना मतलब साल में कितना होगा करीबन 700 से भी ज़्यादा तो एही चीज रिलैंस को एक push दे रहा है और जो डिमार्ट को push नहीं कर भार है तो डिमार्ट भी push करने के लिए online business भी start किया है और भी नया नया strategies वो करने वाल है क्योंकि डिमार्ट कोई छोटे मोटे बैक्तिका company नहीं है डिमार्ट रधा किसंदमाने जी का company है और अब उसका एक अलग level का knowledge भी है माल लेता हो Reliance के पास पैसा है दिमार्ट के पास उतना पैसा नहीं है फिर भी दिमार्ट कोई छोटा मोटा company है दो लाग पचास हेजर कोड़ के आसपास बन चुग है तो कहने का मतलब है companies के उपर आपको research करना होगा क्योंकि sales बड़ा expense घटा औ और company का profitability same range में है इसमें कोई भी अंतर अपको नहीं दीखेगा इसलिए साइद company अच्छा खासा 3-5 सल में return दिया वगर एक साल में company negative return दिया और negative एक साल में दिया इसका मतलब नहीं कि company बेकार हो गया ऐसे मत समझना company के सारे parameters आपके लिए इसलिए share क्या हूँ कि आपको प तो बाकी आप इस company के उपर क्या रहा रखते हैं जोरू comments करना अब डीमाट के बार में सिर्फ में एक साल की data दिखा दू तो एक साल में company के उपर करीबन 3% के आसपास loss हुआ बाकी देखे 3 साल में profit 5 साल में धमा का profit 172% के आसपास और 10 साल में तो सारे record तोड़ दिये different times आपका fund कर चुके थे तो कहने का मतलब है company के उपर आप research करिए उसके बाद काम करिए और मैंने आपको एभी mention किया कि आप इस shoulder come head come shoulder Kate होने जा रहा है तो जब इसका shoulder complete होंगे तो आप कुछ decision जूरू आप बनेगा तो आपके साथ जूरू share करूंगा तो डिमाट के उपर नाम है उसके उपर research करके काम करना तो अभी next company उसके नाम है VVL मतलब borun beverages limited तो VVL के बारे हैं बात करो तो 1,33,000 क्रोड के आसपास market care है जहापे आपको ROC ROE दोनों ही base देखने को मिला अभी company के दिखिए depth के बारे हैं बात करो तो depth थोड़ा सा बढ़ चुके है अभी अज़र लेने के बाद भी company के पास 1550 क्रोड के आसपास profit देखने को मिला माल लेता हो promoter के पास अच्छा कासा holdings भी है हात में cash उतना ज़्यादा नहीं है फिर भी cash ना होने के पीछे reason भी है देखिए company के जो borrings है वो पहले तो 1900 क्रोड के आसपास था वो borrings अभी बढ़ जो situation wise देखू तो company के उपर जो fixed asset है उस fixed asset के बारे में चर्चा करो तो आप देखेंगे तो asset में आपको जो चीज सबसे जो the best देखने को मिलेगा वो है plant and machinery देखिए बरून बेबरेजेस production करते है production manufacturing करते है production भी करते है तो जिसके लिए machinery ज़्यादा देखने को मिलता है आपको इतना सांदा रिटन नहीं दे पाते तो ऐसे नहीं के सिर्फ रिटन दे रहा है sales growth, profit growth, return of equity सब कुछ आपको best तरीके से देखने को मिलेगा अभी companies के last few months का data दिखा दू तो कुछ data आपको देखने को मिलेगा जो 72-75% के आसपास delivery देखने को मिला था और मैंने चाट पटन भी mention किया था कि आपके एक range के अंदर फसे हुए है जब भी इस range को breakout करेगा और retracement करेगा तो एक बड़ा धमक आपको देखने को मिल सकता है तो retracement करके उपर गया फिर से नीचा आया और उसी level में एक hammer जैसे candle gate करेगा तो जब भी इस तरीके से hammer जैसे candle gate करेगा उसको breakout करने के बाद एक अच्छा कासा momentum जरेनी देखने को मिला है तो कहना का मतलब है कि company के उपर इस तरीके से जब भी trade बने तो आपको integer करके सोस समझ कर काम करना पड़ेगा तो वीडियो में अगर जान करेगा अच्छा मेरे तो प्लीस लाइक करना और demand account अभी तक open नहीं किये तो प्लीस नीचे link दिया है वहापे जाकर account open कर सकते है तो next चो company है उसके नाम है Nestle India तेके Nestle India के उपर एक बहुत बड़ अपड़ेट है कि company हर एक सर के बदले आपको 10 सर देने वाले है या पर एक सर के बदले दस सर क्यों कि को company का face value 10 रुपिया है और इस 10 रुपिया को company split करने वाले है split कितना करेगा 10 को एक बनाएगा इसका मतलब हर एक सर के बदले आपको 10 सर मिनने वाले है तो यह था कुछ companies के आपड़ेट तो वीडियो में जान करें अगर अच्छा मिले तो please like करना दोस्तों के साथ भी share करना with the next video में तब तक लेच्छे सरी अपने ख्याल लखे धन्यवाद